माटी से बनी डोर वैजन्ती और रनविजय की कहानी माटी से बनी डोर एक भारतिये टेलिविजन धारा वाहिक है जो स्टार प्लस पर प्रसारित होता है यह कहानी वैजन्ती और रणविजय के जीवन के इर्दगिर घूमती है, जो दो अलग-अलग प्रिष्ठ भूमियों से आते हैं, लेकिन एक अनोखे बंधन से जुड़े होते हैं वैजन्ती एक मस्बूत और स्वतंत्र महिला है, जो एक छोटे से गाव में रहती है वह अपने परिवार की जिम्मेदारी संभालती है, और अपने सपनों को पूरा करने के लिए कड़ी महन्त करती है वैजन्ती की दृर्टा और आत्म विश्वास उसे किसी भी चुनौती का सामना करने में सक्षम बनाता है रनविजय एक अमीर और प्रभावशाली परिवार से आता है, वह एक सफल व्यवसाई है, लेकिन उसके दिल में एक खालीपन है, जिसे वह भरना चाहता है रनविजय की जीवन शैली वैजन्ती से बिलकुल अलग है, लेकिन उनके बीच एक अनोखा आकर्शन है, जो उन्हें एक दूसरे की ओर खीजता है कहानी का प्लोट वैजन्ती और रनविजय की पहली मुलाकात एक सन्योगवश होती है उनके बीच एक तुरंट आकर्शन पैदा होता है, लेकिन उनके अलग-अलग जीवन और प्रिष्ठ भूमिया उनके रिष्टे में कई बाधाई डालती है वैजन्ती के परिवार और रनविजय के परिवार के बीच भी कई मत्भेध होते हैं, जो उनके रिष्टे को जटिल बनाते हैं वैजन्ती और रणविजय को अपने प्यार को साबित करने और अपने परिवारों को समझाने के लिए कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है उन्हें सामाजिक दबाव, परिवार के विरोध और अपने ही संशियों से लड़ना होता है कहानी का अंत माटी से बनी डोर का अंत एक खुशाल नोट पर होता है वैजन्ती और रणविजय अपने प्यार को साबित करने में सफल हो जाते हैं और एक सुन्दर परिवार बनाते हैं उनकी कहानी हमें सिखाती है कि प्यार किसी भी बाधा को पार कर सकता है और सक्चा प्यार हमेशा जीतता है माटी से बनी डोर एक रोमांटिक और भावनात्मक धारा वाहिक है जो दर्शकों को वैचनती और रनविजय के जीवन के उतार चड़ाव में शामिल होने का मौका देता है यह एक कहानी है जो प्यार, परिवार और जीवन के संधर्शों के बारे में है